नमस्कार, जी मीडिया में आपका स्वागत है। Direct With Dinesh में इस बार मेरे साथ है Punjab बीजेपी के वरिष्ठ नेता, जो कि Punjab सरकार में स्वास्थ्य मंत्री भी हैं, Surjit Kumar Jyani जी। मंत्री जी, आपका जी मीडिया में स्वागत है। ज्यानी जी, सबसे पहला मेरा सवाल, आपके कार्यकाल में Punjab कितना स्वस्थ हो पाया?
मेरा कार्यकाल सवा दो साल मुझे हुए हैं और उसमें Punjab की जो जिम्मेवारी मिली है और सरदार प्रकाश सिंह बादल और भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार ने चिंता करते हुए और ये कहा है कि सेहत सेवाएं हर एक इंसान को मिलनी चाहिए, उसके लिए बड़े बड़े हमने उपराले किए हैं और उसमें हमने कामयाबी भी मिली है।
जी। जी।
और सेंट्रल सरकार ने भी हमें इस चीज़ की प्रशंसा करते हुए शाबाशी पत्र भी दिए हैं। तो जैसे हमने 104 डायल सिस्टम जो फ्री किया, 104 नंबर कोई इंसान डायल करता है तो अपनी उसमें शिकायत किसी तरह की वो कर सकता है और कोई सुझाव उसमें ले सकता है।
जी।
तो उसमें 4 लाख लोगों ने आज तक डायल करके अपनी बात को पूछा और उसमें 5,000 तो हैं शिकायतें और 5,000 के अलावा जो 3,95,000 लोगों ने उसमें सुझाव लिए कि कौन सी दवाई कहाँ लेनी चाहिए, कैसा इसका इलाज क्या है। तो ये भी 104 की सुविधा जो Punjab में हमने दे रखी है। और 108 240 एम्बुलेंस है पूरे Punjab में।
जी।
किसी को डिलीवरी केस कोई एक्सीडेंट होता है तो 15 मिनट के अंदर वो चली जाती है और मरीज को या डिलीवरी केस के किसी लेडीज़ को लेके हॉस्पिटल में आ जाती है और इसमें भी लोगों को बड़ा इस चीज़ का वो फ़ायदा मिल रहा है।
जी।
और इसके अलावा आज डिलीवरी जो केस है वो उसके लिए हम ज़्यादा जो है सरकार भी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अधीन और उससे पहले भी ये चिंता करनी बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए हमने बड़ी प्रयत्न जो है नीचे गांव लेवल तक, ढाणी लेवल तक, नीचे तक इसके उपाय किए। आशा वर्कर है, एएनएम है हमारी जो गांव में जाती है।
जी।
तो इक्यावन परसेंट डिलीवरी जो आज Punjab की है, इक्यावन परसेंट डिलीवरी आज हमारे सरकारी हॉस्पिटलों में हो रही है। लगभग साल के अंदर दो लाख चालीस जो हजार, दो लाख चालीस हजार बच्चे अस्पताल में पैदा हो रहे हैं।
जी। जी ज्यानी जी, आपने कहा केंद्र सरकार की आपको शाबाशी मिली। ये कहा जाए कि सर्टिफिकेट जो है केंद्र सरकार ने आपको अच्छी स्वास्थ्य सेवाओं के लिए दिया। क्या जनता ने आपको सर्टिफिकेट दिया अच्छा, अच्छी स्वास्थ्य सेवा देने के लिए?
जनता दे रही है, जनता क्यों नहीं देगी? जनता को हम सुख सुविधाएं दे रहे हैं। आज अस्पताल के अंदर 234 प्रकार की जो दवाइयाँ हम मुफ्त दे रहे हैं।
जी।
10 रुपये के इंसान पर्ची कटाता है और 234 प्रकार की दवाई हमने डॉक्टर उपलब्ध करा रखे हैं।
जी।
एमबीबीएस डॉक्टर हमने पूरे कंप्लीट कर लिए, बाकी स्टाफ पूरा है।
जी।
और 316 डॉक्टरों की जो कमी है हमारे पास स्पेशलिस्ट की, उसके लिए हमने वॉक इन इंटरव्यू रखा हुआ है। दो महीने में इंटरव्यू हम करते हैं, डेढ़ महीने में भी कर लेते हैं वॉक।
यानी जी आप कह रहे हैं कि दवाइयाँ जो हैं वो हॉस्पिटल में मुफ्त उपलब्ध हैं। 234 आपने कहा कि दवाइयाँ उपलब्ध हैं, लेकिन ये कहा जाता है कि सिर्फ बुखार की दवाई या छोटे-छोटे, ये कहा जाए कि सर दर्द की दवाई वो उपलब्ध है, बाकी दवाइयाँ नहीं मिलती।
नहीं, ये मीडिया आपके थ्रू बात होती है, पब्लिक कोई नहीं करती बात।
जी।
मैं मेरा टेलीफोन नंबर ओपन रखता हूँ, खुला रखता हूँ। रात को 11 बजे मैं जब सोने लगता हूँ बंद करता हूँ और सुबह 6 बजे मैं इसको खोल लेता हूँ।
जी।
और मैंने अपने मीडिया में भी मेरा नंबर दिया है, अगर किसी को कोई शिकायत है तो बात करे।
जी।
तो ऐसे मेरे पास दिन में पाँच दस चार पाँच चार पाँच क्या आती है कि वो भी उसमें अगर मेरे पास अगर 100 शिकायत आज तक आई आती है, 100 शिकायत, और मैं जांच करता हूं तो 98% झूठी शक्की पाई जाती है, 2% में कोई बात होती है।
शिकायतें आती हैं आपके पास? जी। जी।
देखो वहां किसी बात होती है तो उसके लिए पनिशमेंट, उसके लिए वार्निंग वो भी करते हैं।
जी। दूसरा, विपक्ष ये कहता है कि जो ग्रामीण स्वास्थ्य सेवाएं हैं वो Punjab में जो है ज़ीरो के बराबर, ज़ीरो हो चुकी है, शून्य हो चुकी हैं। अगर सरकारी ये कहा जाए कि डिस्पेंसरी जो पंचायत के अधीन आती है, अगर उनकी बात की जाए तो वहाँ ना स्टाफ है और ना ही अगर स्टाफ वहाँ नहीं जा रहा है तो उसको चेकिंग करने के लिए कि कौन जा रहा है कौन नहीं जा रहा है, कोई नहीं है।
देखो वो पंचायत के नीचे जो है, रूरल डेवलपमेंट के नीचे जो डिस्पेंसरी है वो मुझे नहीं पता है और उसके बारे में मैं कुछ कहना भी नहीं चाहूँगा और ना मुझे पता है। उनके पास जो डॉक्टर है उनकी अलग बनी हुई है। और उसके अलावा क्या कि आज Punjab के अंदर ये बात नहीं है, कोई किसी चीज़ की कहीं से दूरी नहीं है। हमारी सीएससी है, हमारी पीएससी है, मिनी पीएससी है, तो कोई भी अगर आप देखोगे तो 15-10 किलोमीटर से ज़्यादा दूरी कहीं हमारी जो सेहत सेवाएं है नहीं, ज़्यादा दूरी नहीं है।
जी। जी।
और आजकल सब लोग साधन संपन्न है, तो अगर कोई तकलीफ हो, अगर सड़कें भी, Punjab सड़कों सड़कों का जाल बिछा हुआ है, ये भी नहीं कहीं कच्चे रास्ते, गांव से गांव सड़क है, शहर से शहर सड़क है, और सब सड़कों जीटी रोड से लिंक रोडें जुड़ी हुई हैं।
जी।
अगर कहीं से आप किसी को दिक्कत हो भी जाए तो अगर 8-10 मिनट से ज़्यादा कहीं भी नहीं लगती और डॉक्टर उपलब्ध हो जाता है।
जी। सड़कों की बात आपने की, विपक्ष कहता है कि सड़कें सिर्फ बोला जाता है, बात की जाती है सड़कों की, लेकिन सड़कें दिखती नहीं हैं।
आप विपक्ष की बात छोड़ो, आप अब सड़क से आए हो, बताओ कोई देखा आपने सड़क कमी देखी?
मैं चंडीगढ़ की सड़क पे,
चंडीगढ़ की सड़क क्यों, आप दिल्ली से भी आए होंगे, आप लुधियाना जाके देखो कहीं एक अब सड़कें बन भी रही।
Punjab की सड़कों की बात हो रही है, ग्रामीण इलाकों की सड़कों की बात हो रही है। आए दिन जो जनता है उनका ये कहना है कि गांव की अगर सड़कों की बात की जाए तो बहुत बुरा हाल है।
विपक्ष की तो बात करोगे तो उन्होंने तो देखो, विपक्ष अगर पक्ष को सताने लग जाए, सराहने लग जाए, तो फिर तो लक्ष्य नहीं ना रहा।
जी। जी।
उन्होंने तो मीन में निकाल ली। अगर सोने की सड़क बना देंगे तो वो कहेंगे इसमें पित्तल मिला दिया,
जी।
जी।
किसी में तांबा मिला दिया, तो विपक्ष ने तो कहना है।
जी। तो आप कह रहे हैं कि जो
पर आज जो देखो बात क्या है, डेवलपमेंट की बात यह है, अगर काम की बात है तो देखो रिपीट सरकार का होना उसकी काम की ही वजह होती है। तो हमारा इम्तिहान जो है अब जो सतारह में आने वाला है, जब हमारी तीसरी बारी सरकार बनेगी तो लोग मान जाएंगे हमने काम किया है, विकास किया, और लोग कुछ नहीं कहते।
जी। जी।
आज बिजली भी देख लो, सड़कें देख लो, कहीं भी कोई कमी।
जी। इम्तिहान 2017 में आएगा या जल्द आ सकता है?
ये दो हज़ार सत्रह में जिस रूटीन से आता है, ये जनवरी फरवरी में चुनाव होता
तो आप कह रहे हैं कि चुनाव जो है वो सही सही वक्त पे होंगे, जल्दी नहीं होंगे।
टाइम से आएगा, नो सही वक्त, सही वक्त पे होगा, कोई ऐसी बात नहीं है, लोग कहीं नजर भी नहीं आ रहा, सही वक्त पे होगा।
जी। सड़कों से बात करते हैं, ग्रामीण इलाकों में 427 प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, जिसमें से 212 सेंटर में सरकार ने 24 घंटे सर्विस देने का ऐलान किया था, लेकिन अब उनमें से 132 ही नाममात्र की हैं। किसी में डॉक्टर नहीं है और किसी में नर्स या स्टाफ की कमी है।
नहीं, ये नहीं है कि जितने आप कह रहे हो उतने नहीं। हमने क्या किया है, ये नहीं कि सभी जगह जो है हम चौबीस घंटे नहीं चला सकते और सभी जगह चलाने के लिए बड़ा कुछ चाहिए।
जी। जी। लेकिन आपने वादा किया था।
तो नहीं, वादा नहीं किया। जो वादा किया हमने सौ हॉस्पिटल Punjab में चूज किए, गिनती में सौ, जी, जो सौ हॉस्पिटल है, जो तहसील लेवल, जिला लेवल, उसमें कुछ और जहां आबादी और जहां ओपीडी ज़्यादा है, तो उन हॉस्पिटलों में सौ में हमने ये स्पेशलिस्ट पूरे करके और चौबीस घंटे और कहाँ जहाँ डिलीवरी जहाँ या जहाँ कोई ज़्यादा एक्सीडेंट की बात है तो वो चलते हैं।
जी। जी।
तो मैं ये नहीं मानता कि सरकार, आप कह रहे हो कि सरकार के अंदर किसी को सेहत सेवाएं नहीं मिल रही, तो आप मानोगे एक बात, ये मैं विद आंकड़े बात कर रहा हूँ, कोई मेरी जबान से बात नहीं कर रहा, रिटर्न कह रहा हूँ कि एक करोड़ अस्सी लाख लोगों की सरकारी हॉस्पिटल, सरकारी संस्थाओं ने ओपीडी की है।
जी। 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 जी।
तो आप और पब्लिक, कोई भी इंसान, अपोजिशन ये नहीं कह सकती कि हमारा काम सही नहीं चल रहा है।
मंत्री जी, ओपीडी की, कि, लेकिन क्या वो सेटिस्फाई होके जो ओपीडी जिस मर्ज के लिए उनका इलाज किया गया, क्या वो सेटिस्फाई होके हॉस्पिटल से निकले?
बिल्कुल संतोष जाहिर कर रहे हैं लोग। आज आज सरकारी हॉस्पिटलों में लोग विश्वास कर रहे हैं, जब भी इतने आ रहे हैं, इक्यानवे परसेंट मैंने डिलीवरी की है सरकारी हॉस्पिटल में, तो लोगों को विश्वास हो रहा है तब भी है। और मैं एक बताऊं बात आपको कि हमारी डेथ रेशो जो है दूसरी स्टेटों से अच्छी है।
जी।
जो बच्चे की डेथ रेशो जन्म दर में थी एक हज़ार के पीछे, कई स्टेटें हैं पैंतालीस छियालीस सैंतालीस है, हमारी एक हज़ार के पीछे चौबीस है, जो सेंटर तीस मानती है।
जी।
सब जो बीज बोया जाता है अंकुरित नहीं होता, ये प्रकृति का नियम है। और हमारे, हमारे, हमारे जो स्टाफ ने काम किया है, एक हजार के पीछे चौबीस बच्चों की डेथ है। तो मैं बताना चाहता हूं आपको,
Punjab में 4400 एमबीबीएस डॉक्टर की ज़रूरत है, लेकिन करीब 1800 के करीब जो है शॉर्टेज है, ये कहा जाता है। लेकिन, लेकिन सरकार की तरफ से कोशिश तो की जाती है डॉक्टर्स को लाने की, रिक्रूट करने की, लेकिन जो वेतन है वो 15,600, इस कारण जो है वो डॉक्टर्स आने से मना कर देते हैं।
मैं बता रहा हूं ये बात नहीं है।
एमबीबीएस डॉक्टर कोई कमी नहीं है, ना कमी रहनी है। पहले हमने पीपी, मैं मैं बता रहा हूँ, मैं थोड़ा सा आप मेरे सुन लो बात, थी शॉर्टेज, अब नहीं है।
आप कह रहे हैं कोई शॉर्टेज नहीं है? जी जी।
अभी हमने बाबा फरीद यूनिवर्सिटी से एमबीबीएस डॉक्टरों की सिलेक्शन करवाई है, तो यूनिवर्सिटी ने 500 डॉक्टर की हमें लिस्ट दे दी सिलेक्शन करके।
जी। जी।
हमने कहा इंटरव्यू नहीं लेनी, रिटर्न लो और दो।
जी।
उन्होंने दो महीने में एक अच्छा काम करके हमें लिस्ट दे दी 500 की। 378 डॉक्टर हमारे जो आज ट्रेनिंग कर रहे हैं, अगले महीने वो अपने अपने जहां भी कमी है वहां वो चले जाएंगे।
जी।
तो एमबीबीएस डॉक्टर की कोई कमी कहीं नहीं रहने वाली। सिर्फ स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की मैंने पहले कहा है 316 डॉक्टर Punjab में हमारे कम है, और वो भी वॉक इन इंटरव्यू।
जी जी।
और यहाँ तक हमने किया है कैबिनेट से पास करके कि एक स्पेशलिस्ट होता है, एक डिप्लोमा होता है।
जी।
तो अगर स्पेशलिस्ट नहीं मिल रहा है, हमें डिप्लोमा भी मिल जाए ताकि लोगों को सेहत सेवाएं दी जा सके।
जी। तो आप कह रहे हैं कि स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की कमी है, लेकिन एमबीबीएस की अब कोई कमी नहीं रहेगी, कोई शॉर्टेज नहीं रहेगी।
कोई कमी नहीं है।
लेकिन मंत्री जी, विपक्ष कहता है कि सरकारी अस्पतालों में ना ही दवाई मिल रही है ना डॉक्टर, खांसी जुकाम बुखार के अलावा कुछ नहीं मिलता।
मैं बताऊं आपको, आपने कहा आप ये जो कर रहे हो पब्लिक देखेगी, मैं वार्निंग देके कहता हूं, कोई विपक्ष का एमएलए मेरा नंबर डायरी में है, मुझे बुला ले और मैं उस हॉस्पिटल में जाके उसकी तसल्ली करा के आऊंगा।
जी। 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 जी।
और कम से कम आठ दस लोगों की मैं तसल्ली करवा के आया हूं। विधानसभा में भी मैंने जब उन्होंने लोगों ने कहा तो मैंने कहा कौन सा एमएलए मेरे साथ जाना चाहता है, दो एमएलए बोले मेरे साथ चलो, अगर मैं आपकी तसल्ली नहीं करा दूं मैं विधानसभा में नहीं आऊंगा।
जी। महज प्रोपेगेंडा है आप कह रहे
प्रोपेगेंडा होता ही है और करते भी हैं, उनका आदत है करना, उन, उनका फर्ज भी है।
हैं? जी।
मैं ये कहूँ वो क्यों कर रहे हैं, और वो कहने लग जाए कि बादल सरकार अच्छा काम कर रही है, अच्छा ही हमारी ढोल पीटने लग जाए, तो लोग उनको वोट कौन देगा?
जी।
उन्हें तो मीन मेख निकालना है। और आज देख रहे हो कि अगर कांग्रेस का वक्ता कोई मंच पे बात करे पांच मिनट से ऊपर बोल नहीं सकता। अगर आज मंच पे अगर बात करें, सरदार प्रकाश सिंह बादल नब्बे साल के होके भी तीन घंटे तक Punjab की जो किए हुए कामों के गुणगान कर सकते हैं और किया है।
जी।
इस उम्र में आके भी विधानसभा में सवा दो घंटे रेगुलर विकास की बात करना, तो विकास की बात बातों में बात नहीं होता, किया हुआ काम हो, इंसान के पास मुसाला हो, इंसान के पास साधन हो।
जनता जी। जी। जी।
जब मुसाला नहीं होगा तो कुछ नहीं कर सकता।
जी, आप कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री जो बात कहते हैं जनता जो है उनकी बात सुनती है।
क्यों नहीं सुनती है? उन्होंने काम किया है।
जी।
अरे अगर आज कहीं भी आप देखोगे, कहीं डेवलपमेंट की चीज जाके देखोगे, Punjab के अंदर, गांव के अंदर देखोगे, जितनी योजनाएं लोगों के लिए, गरीब के लिए, किसान के लिए हमारी सरकार सरदार प्रकाश सिंह बादल की सोच ने, बीजेपी की सोच जो लेके आई है, ये कभी नहीं था।
जी। पिछले नौ साल में क्या विकास के काम जो है मौजूदा सरकार ने किए?
विकास के काम, बिजली, आज बिजली किसान को मिल रही है, आज बिजली उद्योग को मिल रही है, आज गांव में रहने वाले लोगों को 24 घंटे बिजली मिल रही है।
जी।
ये कांग्रेस की सरकार थी, गर्मी के टाइम में एसी बंद कर दो, ये बंद कर दो, कट लगते थे, आज कहीं कट नहीं लगता। आज मैं आपके सामने कह रहा हूँ, लोग सुनेंगे देखेंगे तो कोई जवाब दे मांगे मैं देने के लिए तैयार हूँ।
जी।
आज बिजली मिल रही है, आज सड़कें हैं, आज किसान को पानी मिल रहा है, आज ट्यूबवेल कनेक्शन मिल रहे हैं, किसान मतलब फसल जो है, आज Punjab जो फसल में पूरे देश का अन्नदाता बनके पेट पोषण जो है दूसरे पूरे हिंदुस्तान का कर रहा है।
जी।